अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हमारा लेक्चर है galvanometer. Galvanometer शॉर्ट क्वेश्चंस के लिहाज से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसकी कंस्ट्रक्शन, इसका प्रिंसिपल और इसकी जो वर्किंग है, इससे रिलेटेड आपको शॉर्ट क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। तो आपने इसी तरह से इसको, इसी पॉइंट ऑफ व्यू से इसको प्रिपेयर करना है, ठीक है, पॉइंट बना के। तो सबसे पहले कि galvanometer क्या होता है। galvanometer जो है वो एक इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट है जो किसी भी सर्किट में करंट की प्रेजेंस को डिटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। सर्किट में करंट है या नहीं है वो आपको galvanometer जो है वो बताएगा। उसके बाद इसका वर्किंग प्रिंसिपल है। इसका वर्किंग प्रिंसिपल वही है जो अभी पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि जब जब एक करंट कैरिंग कॉइल को हम मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसकी वजह से उसके अंदर टार्क प्रोड्यूस होता है और वो डिफ्लेक्शन जो है वो फिर करती है, डिफ्लेक्ट करती है, ठीक है। तो वो प्रिंसिपल जो है वो एक्चुअली galvanometer के अंदर इस्तेमाल होता है, यही जो भी हमने डिस्कस किया हुआ है, ठीक है, कि when a current carrying coil is placed in a magnetic field, तो ये वाला जो है वो टॉर्क उसके अंदर प्रोड्यूस होता है, ठीक है। दोनों एंड पे फोर्स लगती है और फोर्स की वजह से टॉर्क और टॉर्क की वजह से फिर करंट कैरिंग जो कॉइल है वो डिफ्लेक्ट करती है। इसमें जो टॉर्क है N I B A cos of alpha, N number of turns हैं कॉइल के, आई उसके अंदर करंट है, बी मैग्नेटिक फील्ड है और ए जो है वो कॉइल का एरिया है, और कॉज अल्फ़ा जो है वो एक्चुअली कॉइल के प्लेन और जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है उसके दरमियान बनने वाला एंगल है। अगर जो कॉइल का प्लेन है और मैग्नेटिक फील्ड के दरमियान बनने वाला एंगल जो है की डायरेक्शन जो है वो दोनों एक ही डायरेक्शन में है तो थीटा जो है वो यानी पैरेलल है, कॉइल का प्लेन और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पैरेलल है, तो अल्फ़ा ज़ीरो हो जाएगा। अल्फ़ा जो है वो जब ज़ीरो होगा तो कॉज अल्फ़ा हमारे पास क्या आएगा, वन, ठीक है। तो उसके बाद जो है वो हम इसकी कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करते हैं कि इसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो किस तरह की होती है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें यूज़ हो रही हैं। तो इसकी कंस्ट्रक्शन में हमारे पास जो है वो यू शेप के मैग्नेट जो है वो आ जाते हैं जो कि कॉनकेव स्टाइल के बनाते हैं। जैसे जो साउथ और नॉर्थ पोल होता है ना वो कुछ इस स्टाइल का होता है, ये नॉर्थ पोल आ गया और ये साउथ पोल, और इसके दरमियान जो है वो कॉइल रखी जाती है, ठीक है, जिसमें से हमने जो करंट जब गुजरता है तो वो डिफ्लेक्ट करती है, ठीक है। उसके बाद ये रेक्टेंगुलर कॉइल है जो सी से शो की गई है, रेक्टेंगुलर कॉइल जो कि कॉपर से जो है वो बनी हुई होती है। तो इन दोनों मैग्नेट के दरमियान जो कि यू शेप मैग्नेट होते हैं इनके दरमियान सस्पेंड होती है, ठीक है। और उसके बाद थर्ड नंबर पे हमारे पास आ जाता है एक सस्पेंशन वायर। ये जो सस्पेंशन वायर है जिसके साथ ये कॉइल को आपने टच किया, अटैच किया हुआ है, सस्पेंशन वायर होती है जो कि आपको करंट की लीड के तौर पर भी यूज़ होती है। यानी एक साइड पे आप पॉजिटिव के साथ लगाएंगे, दूसरे साइड पे आप नेगेटिव के साथ लगाएंगे, और दूसरी साइड पे एक लूजली जो है वो आप वाउंड स्पाइरल कह लें या स्प्रिंग कह लें जो कि इसके साथ अटैच होता है। तो और ये करंट की सेकंड लीड के तौर पर जो है वो यूज़ होता है, ठीक है। यहाँ पे एक आयरन का सिलेंडर जो है वो यूज़ किया जाता है कॉइल के अंदर, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड को कंसंट्रेट करने के लिए, मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है उसको बढ़ाने के लिए ये आयरन का सिलेंडर जो है वो यहाँ पे रखा जाता है, ठीक है। उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड की मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ को बढ़ाया जाता है और जो galvanometer होता है उसकी सेंसिटिविटी को भी ज़्यादा किया जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गई इसकी कंस्ट्रक्शन। इसकी कंस्ट्रक्शन के बाद जो है वो हम आते हैं इसकी वर्किंग की तरफ, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन में यहाँ पे एक मिरर भी होता है जो कि डिफ्लेक्शन एंगल को यूज़ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो एक्चुअली जो मैग्नेट इस्तेमाल किए जाते हैं ना, जो यू शेप, जैसे मैंने आपको कॉनकेव शेप का कहा कि इस तरह का, इस साइड से जो है वो इस तरह का होता है और इस साइड से जो है वो इस तरह का होता है। तो एक्चुअली ये फील्ड को इस तरह से, फील्ड को रेडियल बनाने के लिए और मोर स्ट्रॉन्गर बनाने के लिए जो है वो इस तरह का पोल जो है वो हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इसकी वर्किंग में जो है वो सबसे पहले जैसे ही करंट जो है वो, यानी ये वाली जो दोनों एंड पे अगर आप करंट देंगे, कॉइल में करंट जाएगा, तो आपको याद होगा कि इस एंड पे इस तरह फोर्स लगेगी और दूसरे एंड पे इस तरह फोर्स लगेगी और ये कॉइल को रोटेट करेगी। तो एक कपल जो है वो प्रोड्यूस होगा फोर्सेस का, एक इस डायरेक्शन में और एक दूसरी डायरेक्शन में, और ये दोनों कॉइल को जो है वो ऐसे रोटेट करने की कोशिश करेंगे और कॉइल जो है वो डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो ये वाला जो है वो हमारे पास क्या कहलाता है, डिफ्लेक्टिंग कपल, कि जब कॉइल में करंट आता है दोनों एंड के ऊपर जो है वो फोर्स लगती है और वो फोर्स जो है ये बिल्कुल ऐसे ही है, कॉइल जो है वो ऐसे मैग्नेटिक फील्ड में पड़ी हुई है, इसका प्लेन मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, तो हम ये इसलिए कह सकते हैं कि कॉस अल्फा की वैल्यू वन है, ठीक है। तो इस एंड पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगती है और इस एंड पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगती है और कॉइल जो है वो फिर ऐसे रोटेट या डिफ्लेक्ट जो है वो कर जाती है। वो कपल जो कॉइल को ऐसे डिफ्लेक्ट कर रहा है, टॉर्क की वजह से रोटेट कर रहा है, वो कहलाता है डिफ्लेक्शन कपल। और आपको पता है कि ये डिफ्लेक्शन कपल जो है वो उस टॉर्क के बराबर जो है वो होता है एन आई बी ए। यहाँ पे हमने ये कह दिया कि कॉस अल्फा जो है वो वन है, क्योंकि कॉइल का जो प्लेन है और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है restoring couple. Restoring couple actually coil को जो रोटेट होने से बचाता है, जैसे कॉइल को अपनी इनिशियल कंडीशन में लेके आने की कोशिश करता है, तो यहाँ पे एक इसको टॉर्शनल कपल का यानी भी नाम देते हैं। ये कॉइल को यानी एक डिफ्लेक्शन कपल आ गया, उसने कॉइल को ट्विस्ट करना चाहा, लेकिन एक दूसरा आ गया, वो कॉइल को अपनी ओरिजिनल हालत में जो है वो लेके आना चाहता है, तो इसको रीस्टोरिंग टॉर्क का नाम देते हैं। एक तो टॉर्क वो हो गया जो कॉइल को डिफ्लेक्ट कर रहा है, जो करंट की वजह से आया है, और दूसरा जो है वो इस लूजली वायर जो आपने इधर से स्प्रिंग हमने अटैच किया हुआ है उसकी वजह से आता है, जिसको आप हुक्स लॉ जो है वो कहते हैं। जैसे हमारे पास एक स्प्रिंग होता है ना, हम उसके ऊपर फोर्स लगा के उसको जो है वो खींचते हैं, तो फोर्स जो है वो हमें पता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है डिस्प्लेसमेंट की। जब आप इसको छोड़ते हैं तो ये वापस जो है वो अपनी इनिशियल कंडीशन पे जाने की कोशिश करता है, तो हम कहते हैं F is equal to minus X, ठीक है। और जितनी ये जो ये वाली जो फोर्स है जो स्प्रिंग को वापस अपनी ओरिजिनल हालत में लेके जाने की कोशिश करती है, ये क्या कहलाती है, रीस्टोरिंग फोर्स। तो बिल्कुल वही कि पहला जो है वो जब डिफ्लेक्शन आएगा तो इसको रोटेट करने की कोशिश करेगा, लेकिन दूसरा जो है वो इसके रिजल्ट में जो आएगा वो इसको रीस्टोर करने की कोशिश करेगा टूवर्ड द इनिशियल पोजीशन, इसलिए हम इसको नाम देंगे रीस्टोरिंग टॉर्क का। और ये रीस्टोरिंग टॉर्क जो होता है ये एंगल थीटा के बराबर है, यानी जितनी ज़्यादा डिफ्लेक्शन उतना ज़्यादा रीस्टोरिंग टॉर्क। ये ऐसे ही है जैसे आप स्प्रिंग को जितनी ज़्यादा फोर्स से खींचेंगे, जब वो रीस्टोर होने के लिए जाएगा वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन से, तो वो भी उसी फोर्स से जो है वो वापस जाएगा। तो इसलिए इसको रीस्टोरिंग टॉर्क का नाम देते हैं, to restore the coil into its original position, ठीक है। और यहाँ पे हमने प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा के इसके साथ लगा दिया सी। सी जो है वो एक्चुअली इस टॉर्शनल का जो ट्विस्ट का जो है वो कांस्टेंट है, यानी पर यूनिट ट्विस्ट कितना टॉर्क जो है वो प्रोड्यूस हो रहा है ये ये डिटरमिन करेगा, ठीक है। और ये एक्चुअली जो हमारी सस्पेंशन वायर है उसकी डायमेंशन और उसकी नेचर के ऊपर डिपेंड करता है, उस कॉयल का एरिया कितना है, उस कॉयल की लेंथ कितनी है, ठीक है। एक्चुअली ये इसके ऊपर जो है वो डिपेंड कर रहा है, ये जो कांस्टेंट हमारे पास सी है, ठीक है। तो एक हो गया डिफ्लेक्शन कपल जो कॉयल को डिफ्लेक्ट करने की कोशिश करता है, और उसके रिवर्स एक आ गया दूसरा रीस्टोरिंग कपल जो कॉयल को वापस अपनी ओरिजिनल हालत में लेके आने की कोशिश करता है, और इसकी वजह से एक इक्विलिब्रियम स्टेट जो है वो प्रोड्यूस होती है जिसमें दोनों कपल जो है वो एक दूसरे के बराबर आ जाते हैं, यानी डिफ्लेक्शन कपल भी और रीस्टोरिंग कपल भी एक दूसरे के बराबर जो है वो आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास जो है वो यानी रीस्टोरिंग कपल और डिफ्लेक्शन कपल जब आपस में बराबर आ जाते हैं तो हमारे पास जो इक्वेशन आती है उसमें अगर आप गौर करें तो ये देखें C over B A N, C जो है वो उस सस्पेंशन वायर का कांस्टेंट है, बी मैग्नेटिक फील्ड है, एरिया कॉयल का, ए कॉयल का एरिया है, एन जो है वो नंबर ऑफ टर्न्स है, और किसी भी galvanometer के लिए ये सारा फैक्टर जो है वो टोटली कांस्टेंट है, ठीक है। इसको बार बार चेंज तो नहीं हम करेंगे, तो ये एक कांस्टेंट है। तो इस कांस्टेंट को हमने के का नाम दे दिया। तो इस इक्वेशन की मदद से हम ये निकाल सकते हैं कि जो करंट है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा फिर थीटा के, यानी जितना करंट उतनी डिफ्लेक्शन। और एक्चुअली यही तो galvanometer ने बताना है हमें कि जब भी सर्किट में करंट आएगा तो galvanometer डिफ्लेक्ट जो है उसकी सुई डिफ्लेक्ट करेगी, तो वो उसकी जो डिफ्लेक्शन होगी, उसकी जो थीटा डिफ्लेक्शन होगी वो डिपेंड करेगी ना करंट पे, जितना करंट आ रहा है। ये हम इंटरनल देख रहे हैं, लेकिन बाहर जो है वो क्या होता है, एक इस तरह से स्केल लगा होता है, एक इस तरह से स्केल लगा होता है, ठीक है, और उस स्केल के ऊपर जो है वो ऐसे नीडल होती है और ये नीडल जो है वो फिर डिफ्लेक्ट करती है और इसकी डिफ्लेक्शन हमें बताती है कि करंट इसके अंदर जो है वो आ गया है, ठीक है। तो एक्चुअली डिफ्लेक्शन जो करंट है वो किसके प्रोपोर्शनल है, डिफ्लेक्शन के, ठीक है। उसके बाद आ, आ जाती है galvanometer की सेंसिटिविटी कि गैल्वेनो एक अच्छा galvanometer जो है वो उसका क्या मतलब होना चाहिए, उसकी सेंसिटिविटी से क्या मुराद है। galvanometer की सेंसिटिविटी का मतलब ये है कि थोड़ा करंट भी अगर हो ना हमारे सर्किट में तो galvanometer डिफ्लेक्शन दे हमें, ठीक है। तो यानी आप ये कह लें कि स्मॉल वैल्यू ऑफ करंट के लिए भी हमें काफ़ी ज़्यादा डिफ्लेक्शन दे, हमें पता चले कि सर्किट में करंट है। ये ना हो कि ज़्यादा करंट हो तो डिफ्लेक्शन दे, लेकिन थोड़ा बहुत करंट हो तो वो डिफ्लेक्शन ही ना दे। तो इसकी सेंसिटिविटी जो है वो ये होती है, ठीक है। तो इसकी सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए जो है वो फिर क्या किया जा सकता है, हम देख लेते हैं कि हम सेंसिटिविटी जो है वो हमें पता है कि डिफ्लेक्शन डिफ्लेक्शन ही हमने बढ़ानी है ना, कि डिफ्लेक्शन बढ़े करंट के लिए, तो किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। हम हमें पता है कि C over B A N जो है वो कांस्टेंट है, तो थीटा जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया वन ओवर के के, और ये के जो है वो हमने इस कांस्टेंट का नाम रखा है। तो हम galvanometer की सेंसिटिविटी को किस तरह से बढ़ा सकते हैं, तो galvanometer की सेंसिटिविटी में हमने क्या करना है कि जो सी की वैल्यू है उसको डिक्रीज़ करना है, ठीक है। तो galvanometer में जो सी है इसकी वैल्यू को अगर हम डिक्रीज़ करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास इक्वेशन आती है C over B A N, और उसके बाद जो है यानी अगर आप इसको यानी वन ओवर के कह दें तो हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी B A N divided by C. तो निचले वाले फैक्टर को डिक्रीज़ करना पड़ेगा और ऊपर वाले फैक्टर को हमें इंक्रीज़ करना पड़ेगा सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए, क्योंकि थीटा प्रोपोर्शनल है वन ओवर के के और के बराबर है C over B A N के, तो इसलिए ये हो गया थीटा किसके प्रोपोर्शनल हो गया, B A N over C के, ठीक है। अब देखें galvanometer की सेंसिटिविटी को बढ़ाने का मतलब ये है कि आप बी को बढ़ाएं, चलें बी को बढ़ाया जा सकता है क्योंकि हमने उसके अंदर सॉफ्ट आयरन भी रखा हुआ है और हमने इसी मकसद के लिए रखा है कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज़्यादा हो और सेंसिटिविटी इंक्रीज हो। उसके बाद है कि कॉयल का एरिया बढ़ाएं, कॉयल का एरिया बढ़ा सकते हैं लेकिन एक ख़ास हद तक। अगर हम ज़्यादा कॉयल का एरिया बढ़ाएंगे तो कॉयल जो है वो आप ये कह लें कि क्या बल्कि हो जाएगी और फिर हम उसको मैनेज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद है कि नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाएं, नंबर ऑफ़ टर्न्स जो हैं वो भी बढ़ाए जा सकते हैं लेकिन एक ख़ास हद तक, वो भी क्योंकि नंबर ऑफ़ टर्न्स ज़्यादा बढ़ाने से कॉयल हैवी हो जाएगी। तो सेंसिटिविटी को एक ख़ास हद तक इंक्रीज़ किया जा सकता है, अनलिमिटेड नहीं कि जिसके ऊपर डायरेक्टली डिपेंड है तो हम उसको बढ़ाते जाएं, इनडायरेक्टली है तो कम करते जाएं, तो इस तरह से नहीं, ठीक है। और जो जो सी है इसको आप डिक्रीज़ करने के लिए क्या कर सकते हैं कि जो सस्पेंशन वायर का की जो लेंथ है वो उसको आप बढ़ाएं और इसका रेडियस जो है वो स्मॉल रखें, तो इसको कम किया जा सकता है, ठीक है। तो ये फैक्टर हैं जिनके ऊपर जो है वो सेंसिटिविटी जो है वो डिपेंड करती है कि किन किन चीज़ों को आपने बढ़ाना है, B A N over C. तो ये वाली चीज़ें जो है वो बढ़ाई जा सकती हैं और ये वाली चीज़ें जो है वो कम की जा सकती हैं, लेकिन एक ख़ास हद तक, तब हमारा galvanometer जो है वो एक सेंसिटिव galvanometer बनेगा, ठीक है। तो galvanometer की सेंसिटिविटी को हम करंट सेंसिटिविटी ऑफ galvanometer भी कहते हैं। यानी आप इसको डिफाइन हम कैसे करेंगे, माइक्रो एम्पेयर्स में अगर करंट हो, माइक्रो एम्पेयर्स में अगर हम करंट लेते हैं और जो हमारी डिफ्लेक्शन आती है वो आ रही है हमारी मिलीमीटर में, ठीक है, तो हम जो है वो इसको डिफाइन कर सकते हैं सेंसिटिविटी को एक रेशो के ज़रिए थीटा डिवाइडेड बाय आई, यानी deflection per unit current. Millimetre में डिफ्लेक्शन आ रही है, करंट जो है वो माइक्रो एम्पेयर्स में है, ठीक है, तो माइक्रो एम्पेयर वाला करंट मिलीमीटर में अगर डिफ्लेक्शन दे, ठीक है, तो तब उसको हम क्या कह सकते हैं कि ये करंट सेंसिटिविटी है, ठीक है। और ये किसके बराबर होता है, B A N over C, angular twist per unit current, ठीक है, इसको कहते हैं जी angular unit per unit current, angular twist per unit current. Millimetre, एक मिलीमीटर करंट के लिए एक माइक्रो मतलब एम्पेयर आप कह लें करंट के लिए जितने मिलीमीटर वो डिफ्लेक्शन दे रहा है उन दोनों की जो रेशो होगी वो कहलाएगी करंट की सेंसिटिविटी, ठीक है। उसके बाद galvanometer की टाइप्स आ जाती हैं, दो टाइप्स होती हैं, एक होता है अनस्टेबल galvanometer और एक होता है डेड बीट और stable galvanometer. तो अनस्टेबल galvanometer में जब galvanometer में करंट जो है वो पास करे, ठीक है, galvanometer में ऐसे जो है वो जब इसमें करंट जो है वो पास करता है तो आपकी जो नीडल है वो ऐसे फ्लक्चुएट करती रहती है, करंट पास करने के बाद कभी इधर चली जाती है कभी इधर चली जाती है, तो ऐसे टिकती नहीं है किसी ख़ास जगह के ऊपर, ठीक है। तो ऐसा galvanometer जो है वो अनस्टेबल galvanometer कहलाता है। उसके बाद जब आप करंट जो है वो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि करंट जो है वो पास होता है तो galvanometer की सुई आउट ऑफ स्केल जो है वो चली जाती है फ़ौरन, तो ऐसा galvanometer भी हमें क्या कहलाता है, यानी अनस्टेबल galvanometer जो है वो कहलाता है, ठीक है। ऑसिलेट करता रहता है मीन पोजीशन के इर्द गिर्द, यानी रेस्ट में आने से पहले अपनी, ये फॉर एग्जांपल इसकी मीन पोजीशन है जहाँ पे इसने ज़ीरो पे जाना है, तो इन दोनों पोजीशंस पे ऑसिलेट जो है वो करता रहता है, ठीक है। तो ऐसा galvanometer जो है वो अनस्टेबल galvanometer होता है। तो उसके बाद आ जाता है dead beat galvanometer. Dead beat galvanometer क्या होता है, जो आप ये कह लें कि रेस्ट में जो है वो आ जाता है फ़ौरन, ठीक है, यानी जब भी galvanometer में से करंट है तो वो बंद होता है, जैसे ही आप सर्किट में करंट बंद करते हैं तो उसकी सुई जो है वो फ़ौरन जो है वो क्या आ जाती है, ज़ीरो के ऊपर जो है वो आ जाती है। तो आप ये कह सकते हैं कि ऐसा galvanometer जो है जिसमें से कॉइल में से करंट गुजरने के बाद उसकी जो नीडल है वो क्विकली रेस्ट में आ जाती है, ऑसिलेट नहीं करती, ऐसे को स्टेबल या डेड बीट जो galvanometer जो है वो कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो पॉइंट जो है ना वो सारे मैंने आपको बताए हैं, यही आपको आ सकते हैं कि galvanometer की सेंसिटिविटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है, galvanometer की सेंसिटिविटी से क्या मुराद है, ठीक है, और इसकी वर्किंग, इसकी कंस्ट्रक्शन। तो इसी तरह के आपके शॉर्ट क्वेश्चंस जो हैं वो आपको आ, मतलब आ सकते हैं। जैसे यहाँ पे भी शॉर्ट क्वेश्चन बना हुआ है, distinguish between sensitive and dead beat galvanometer, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो इसके आपको पेपर में जो है वो आ सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से आपने इसको प्रिपेयर करना है। अल्लाह हाफिज़।